नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके हमारे YouTube channel rock star education में। मैं हूं रासा। अगर आपने bihar post matric scholarship के फॉर्म को भरा है, एकेडमिक ईयर बाईस तेईस हो या फिर तेईस चौबीस, अगर आप लड़का हैं या फिर लड़की, अगर आप बीसी बीसी से आते हैं या फिर एस टी एस सी से, तो हम आपको बता दें, आप लोग का एक बार बार कमेंट मुझे देखने को मिल रहा है कि मेरा नोट फाइनलाइज शो कर रहा है, ऐसा क्यों है, हमारा एप्लीकेशन स्टेटस इसके कारण तो कहीं रुका हुआ तो नहीं है। हम आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे और इसके प्रॉब्लम जो है, इसका सोल्यूशन कैसे होगा, वो नोट फाइनलाइज क्यों लिखा हुआ है उसके बारे में हम आपको बताएंगे। इस चीजों को बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आप चाहते हैं कि बिहार पोस्ट मैट्रिक या फिर अदर स्कॉलरशिप से रिलेटेड आपको प्रत्येक अपडेट हमारे माध्यम से मिलता रहे, तो आप आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अगर आप अभी तक हमारे Instagram को फॉलो नहीं किए हैं, फॉलो कर लीजिएगा। Instagram पे जाइए, लिखिए सरकारी इन्फॉर्मेशन, हमारा जो है आईडी आ जाएगा, उस पर क्लिक कर कर आप आसानी पूर्वक हमें वहाँ फॉलो कर सकते हैं। हम वहाँ पे शॉर्ट्स के माध्यम से छोटा-छोटा अपडेट देते रहते हैं ताकि आपको शॉर्ट्स भी देख लीजिए और आपको जो है अपडेट भी मिल जाए। बिना कोई देरी के आइए हम आपको बताते हैं किस तरीके से जो है आप इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन पा सकते हैं, not finalise show कर रहा है अगर आपके एप्लीकेशन स्टेटस में। तो
चुके हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, जहां हम आपको बताएंगे किस तरह से आपका जो है not finalise अगर है तो उस पर, उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन कैसे है और आखिर क्यों वो शो, शो कर रहा है not finalise. इसके लिए सिंपली आपके पास एप्लीकेशन स्टेटस को चेक करना होगा, जिसके लिए आपके पास आपका आधार कार्ड नंबर और साथ में आपका डेट ऑफ बर्थ होना, जिसके माध्यम से आप जो है अपना एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर पाएंगे। और ये जो स्टेटस आप देख रहे हैं ऊपर पे क्लियरली लिखा हुआ है verify our student application status. Simply आपको इसको चेक करना है। और रही बात इसको चेक कैसे करेंगे और कैसे आपको पता करना है कि आखिर ये जो है क्या बता रहा है और ऐसा क्यों शो कर रहा है, इसके लिए आपको गूगल पर आना होगा, लिखना होगा pms और जो है बिहार लिखकर सर्च कर लीजिए। सर्च जैसे ही कीजिएगा आपके सामने इस प्रकार का आ जाएगा। सिंपली आप जो है किसी एक पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे pms पर इस प्रकार का वेबसाइट खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे देखिए अगर आप बी सी बी सी से हैं सिंपली ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे, और अगर आप एस सी एस टी से हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। निर्भर करता है आप किससे हैं। तो हम जो है अभी एस टी एस टी का चेक करने जा रहे हैं, हम सिंपल इस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे देखने को मिलता है बहुत सारा चीज़, लेकिन आपको यहाँ देखने को मिलता है स्टूडेंट लॉगिन, यहाँ पे इंस्टीट्यूट लॉगिन, यहाँ पे लिस्ट ऑफ फाइनलाइज स्टूडेंट, और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है verify your application status. Simply आपको इस पर क्लिक करना है। याद रहे आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखने को मिलता है यहाँ पे verify our student application status, जहाँ पे आपको फिल्टर दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो आधार नंबर मांगता है, जहाँ पे आपको फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है। जैसे आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस प्रकार का डैशबोर्ड खुलकर आ जाएगा। इस प्रकार का आ जाता है जैसा कि आप देख सकते हैं। जहां पे आप क्लियरली देख सकते हैं ऊपर पे आपका पर्सनल डिटेल रहेगा, नीचे में यहाँ पे देखिए जो कुछ ऐसा चीज़ है जो कि आपको वेरीफाई और ग्रीन देखने को मिलेगा, जैसे कि पर्सनल डिटेल डन है जो ग्रीन है, आपका मोबाइल नंबर वेरीफाइड है जो कि ग्रीन है, ईमेल आईडी वेरीफाइड है, इस तरीके से सब कुछ देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे जब आप चेक करते हैं तो आप लोग का बड़ा कमेंट आ रहा था हमें कि फाइनलाइज डिटेल्स जो है वो यहाँ पे एक जगह डन दिख रहा है और एक जगह जो है नोट फाइनलाइज दिख रहा है। तो ऐसा क्यों है, आखिर ऐसा क्यों शो हो रहा है हमारे एप्लीकेशन में? क्या इस कारण से हमारा जो आवेदन है वो वेरिफिकेशन पेंडिंग बता रहा है क्या? तो मैं आपको बता देना चाहता हूं ये क्यों बता रहा है। अक्सर ये होता क्या है कि अगर आपने, आपको पता ही है कि एकेडमिक ईयर बाईस तेईस और तेईस चौबीस दोनों के लिए फॉर्म भरा गया है और बहुत ऐसे छात्र छात्राएं हैं जिन्होंने फॉर्म को ऑलरेडी भर रखा है। लेकिन बात आता है कि जिन लोगों ने बाईस तेईस को सबमिट कर दिया है तो देख सकते हैं उनका डन बता रहा है। जिन लोगों ने तेईस चौबीस को फाइनलाइज नहीं किया होगा वैसे केस में क्या है उनका नोट फाइनलाइज शो कर रहा है। अगर आप एक ही फॉर्म को डाले हैं, वन ही एकेडमिक ईयर को डाले हैं, तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। अब रही बात जिन्होंने बाईस तेईस और तेईस चौबीस दोनों के लिए भरा है तो उस केस में क्या है कि दोनों का जो है डन होना चाहिए। अदरवाइज अगर आपने बाईस तेईस भर लिया है और अगर आपने तेईस चौबीस नहीं भरा है तो वैसे केस में क्या है कि आपका एकेडमिक ईयर जो भी होगा, जो जो एकेडमिक ईयर आपने नहीं भरा है वैसे केस में क्या है आपको नोट फाइनलाइज शो करने देखने को मिलेगा। अब इसके लिए हम एक आपको प्रूफ और दिखा देते हैं। जिस स्टूडेंट का हमने अभी लॉगिन करा है, जिसका अभी हम आपको दिखाए कि नॉट फाइनलाइज शो कर रहा है, तो उन्हीं का हमने आईडी पासवर्ड के माध्यम से पोर्टल पर लॉगिन भी हो गए। जब यहाँ हम आए तो देखने को मिला कि एकेडमिक ईयर बाईस तेईस का ही इन्होंने फॉर्म भरा है, अदरवाइज इन्होंने तेईस चौबीस का फॉर्म को नहीं डाला है। इसलिए आपके सामने ऐसा शो हो रहा है जहां पे कि आप देख सकते हैं बाईस तेईस जो है यहाँ पे डन है। जिन्हों जैसा कि आपने देखा कि इन्होंने ऑलरेडी बाईस तेईस का फॉर्म को भरा है, लेकिन पोर्टल पे उन्होंने ईयर तेईस चौबीस के फॉर्म को इन्होंने नहीं भरा है, ना ही फाइनलाइज किया है। तो वैसे केस में क्या है कि आपको नोट फाइनलाइज शो कर देखने को मिलेगा। तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप बाईस तेईस भरे हैं या फिर तेईस चौबीस भरे हैं तो जो भी आप नहीं भरे हैं अगर उसके सामने अगर आपका नोट फाइनलाइज शो कर रहा है तो वैसे केस में है आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। ये एक नॉर्मल है, जो फॉर्म को आप नहीं भरेंगे तो आमतौर पे वहाँ पे आपको नोट सबमिट या फिर नोट फाइनलाइज ही शो करेगा। लेकिन जो आप भर चुके हैं एकेडमिक ईयर, जिस एकेडमिक ईयर के लिए अगर आपका वो आपने फाइनल सबमिट कर दिया है तो उसके आगे में डन और इस तरह का ग्रीन देखने को मिलेगा। तो यही एक कन्फ्यूजन था जो कि आप लोग बहुत दिनों से सोच रहे थे और बहुत दिनों से कमेंट भी कर रहे थे कि हमारा नोट फाइनलाइज शो कर रहा है। और देखिए मैं आपको बता दूं, अगर आपका नोट फाइनलाइज शो कर रहा है तो ऐसा नहीं है कि नोट फाइनलाइज शो करने के कारण आपका आवेदन आगे नहीं बढ़ रहा है। आगे आगे बढ़ना सबका आवेदन शुरू हो चुका है। आप लोग जाके लॉगिन करके देखिए कि आपका आवेदन आगे बढ़ना शुरू हो चुका है और ये बाईस जून तक ऑलमोस्ट हो जाने की संभावनाएं हैं। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा पेपर में आया था, जैसा कि ऑलरेडी इसके ऊपर हमने वीडियो बना दिया है। तो उम्मीद करते हैं कि अगर आपका नोट फाइनलाइज शो कर रहा था तो ये कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा कि ये एकेडमिक ईयर के लिए अगर आपने बाईस तेईस का भरा है तो अगर आपने फाइनलाइज कर दिया है तो डन लिखाएगा, अगर आपने फाइनलाइज नहीं किया है तो डन यहाँ पे इस तरह से लिखाएगा नोट फाइनलाइज रेड कलर से। तो ये जो अब जिनका हमने अभी आपको स्टेटस दिखाया, इनका बाईस तेईस का इन्होंने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिया है, यानी फाइनलाइज कर दिया है, तो इनका डन देखने को मिल रहा है। और जिन्होंने इन्होंने एक तेईस चौबीस को फाइनलाइज नहीं किया, यानी फॉर्म को ही नहीं भरा है, तो फाइनलाइज कहाँ से करेंगी? तो वैसे केस में क्या है कि इनका नोट फाइनलाइज देखने को मिल रहा है। इस नोट फाइनलाइज से आपको कोई तरह का दिक्कत नहीं है।
कोई परेशानी नहीं है, आपने बस फॉर्म को भर दिया, बस आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आपने जिस भी एकेडमिक ईयर के फॉर्म को भरा है उसका पैसा आपको आसानी पूर्वक आपके खाते में भेज दिया जाएगा, इसके लिए आपने फिक्र रहें। अब रही बात इसका आपका जो है इसका पैसा कब तक आएगा, तो उम्मीद है कि जून जुलाई से इसका आवेदन जो है अब पैसा आना शुरू हो जाएगा और आवेदन तो ऑलमोस्ट है कि जून में वेरीफाई हो ही जाएगा। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप मुझे अभी फॉलो कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।